अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करना मत भूलिए। सब्सक्राइब करें Kartavya TV चैनल को और बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
Now, dear friends, we have Major General Raj Mehta with us. Now we are going to hear from Major General Raj Mehta. It is a proud privilege to us. So let us welcome Major General Raj Mehta with a big round of applause.
Hello, आप लोग आपस में बातचीत बंद करें। बच्चों, आपस में बातचीत बंद करो, शांत हो जाएं। मेरा नाम मेजर जनरल राज मेहता है। मैं पंजाब से हूं, मैं हिंदुस्तान से हूं। मैं गुजरात में हूं, सूरत में हूं, जो उतना ही हिंदुस्तान का हिस्सा है जितना पंजाब है, मद्रास है, केरला है, कहीं भी है। मेरे बड़े भाई सामने बैठे हुए हैं, नीली कमीज पहनकर, ब्रिगेडियर बलराम मेहता। जो मैं बातें कहने जा रहा हूं आप लोग ध्यान से सुनेंगे और पल्ले बांधेंगे, क्योंकि आप बीती बातें हैं, असली खरी बातें हैं, सुनकर फायदा होगा, नुकसान नहीं होगा। जिंदगी भर नहीं भूलेगी वो बरसात की रात।
एक फिल्मी गाना है, सबको मालूम है। एक विधवा की दास्तां है, ये कम लोगों को मालूम है। मैं पाँच साल का था, मेरे बड़े भाई आठ नौ साल के होंगे। मध्य प्रदेश में जबलपुर नाम की एक जगह है। रात के बारह बजे बारिश हो रही थी, दरवाजे पर दस्तक हुआ, किसी ने शोर मचाया। मेरी माँ उनतीस तीस साल की होंगी, उनके पांच लड़के थे, एक बेटी थी। नौकर को तैयार किया। फौजी माएँ, सब औरतें बहुत मजबूत होती हैं, माएँ खास करके रब का एक दूसरा नाम है, बहुत मजबूत होती हैं। नौकर को बोला, गंगाधर बंदूक उठाओ, मेरा शौहर यहाँ है नहीं, फौज में थे वो, कोई आया है। बंदूक लेकर नौकर खड़ा हो गया, दरवाज़ा खुला, एक अफसर खड़ा था, खाकी खाकी रंग का रेनकोट पहना था। माँ को सलामी दी, बोला, बहन जी दुख से बताना पड़ता है, आपके शौहर गुजर गए। कई घरों में कई बार दस्तक बजता है, विधवाओं के लिए जब दस्तक आता है दरवाजे पर, वो जिंदगी भर उनको भूलता नहीं। आज जो शहीद खानदान पिछले रो में बैठे हुए हैं, गौर फरमाएं कि जिन शहीदों का बयान आपने सुना या सुनेंगे, इनके साथ ये वाकया हुआ है। किसी ने दस्तक देकर बताया है, आप आज विधवा हैं, आपके भाई, आपके शौहर, आपके पिता गुजर गए। बहादुर हैं हम सब, औरतें हमसे भी बहादुर हैं। इनको इज्जत देने के लिए बिना शोर के आप एक बार खड़े होंगे और तालियां बजाएंगे जब तक हाथ थक ना जाएं।
बस आप बैठे मत, बैठने की इजाज़त नहीं है। मैं वर्दी में हूं, आप लोग भी तो वर्दी में हैं। पचासी फीसदी सफ़ेद वर्दी में हैं। आपका दिल है हिंदुस्तानी। कुछ फ्रंट रो में दो साधु साहब बैठे हैं, वो बेहतरीन रंग की वर्दी पहन के बैठे हैं। जिन्होंने वर्दी नहीं भी पहनी, उनका दिल तो हिंदुस्तानी है। महान शक्तियां हैं हमारे बीच में। सावजी भाई ढोलाकिया का, का एक नाम मेरे को याद है, ढोलाकिया साहब। इन जैसे खुदा जाने कितने बच्चे, कितनी औरतें, कितने मर्द, कितने बहादुर लोग पीछे बैठे हैं जिन्होंने अपने टाइम को मुल्क को दिया, विधवाओं को दिया, इज्जत को दिया, शोहरत को दिया, इंसानियत को दिया, सैक्रिफाइस को दिया। इन सब के नाम पर दोबारा ताली बजाइए। Please sit down. Please sit down. This is the reason why I insisted I want your silence. अभी बच्चों का कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं है या एनसीसी लड़कियों और लड़कों का या कमाल के ऑर्गेनाइजर्स का, जिन्होंने इस जगह को मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, सिनेगॉग, चर्च बना के रख दिया है। इस हॉल को शहीदी को सलामी देने के लिए जब आप इतना काम कर सकते हैं इतने बेहतरीन अंदाज से, तो कोई क्यों आपको इज्जत नहीं देगा। इन बच्चों का जो प्रोग्राम अभी अभी बीता है, मैम साहिबा हमारी काबिल तारीफ कॉम्पियर से मैंने गुजारिश की, इनके बाद मेरे को बोलने दो। इन्होंने वो गीत गाया जो जनवरी 1964 सीरी फोर्ट दिल्ली में गाया गया था। और जब गाना गाया गया था उस टाइम के प्रधानमंत्री ने बच्चों जैसे रोना शुरू कर दिया था। गाना दिल को छूता है क्योंकि इस गाने के पीछे एक कहानी है।
आप लोग ज़्यादातर बाद में पैदा हुए, शायद कुछ लोगों को याद होगा, एक बेहतरीन फिल्म बनी थी हकीकत। हकीकत फिल्म 114 लोगों की दास्तान थी। 126 फौजी थे, अहीर थे, हरियाणा के थे, कुछ राजस्थान के थे। उनके कमान अधिकारी का नाम था Mejar शैतान सिंह। 126 में से 114 दो घंटे की लड़ाई में चीनियों के सामने 16,500 फुट पर तालाब है बहुत खूबसूरत लद्दाख में, पैंगोंग सो, जो आपने थ्री इडियट्स फिल्म में, बहुत और फिल्मों में देखा होगा। इस ऊंची पहाड़ी पर ये लोग सवेरे तीन बजे और छः बजे के बीच में शहीद हो गए। 126 में से 114 मरणोपरांत हो गए। तीन महीने बाद चीनियों ने दुनिया के दबाव के नीचे आकर इजाज़त दी कि इनकी लाशें हिंदुस्तान उठा ले। जब लाशें उठाई गईं, डॉक्टर आए थे, करीब 40 मुल्कों के डॉक्टर आए थे हिंदुस्तानियों के साथ लाशें देखने के लिए। हर एक छाती में कम से कम दो या तीन गोलियां या बेनेट के निशान थे। एक आदमी की शरीर पर, पीठ पर वार का निशान नहीं था, सबने गोली सीने पे खाई थी। आप उस कौम में से हो, आप हिंदुस्तानी हो, आप वर्ल्ड क्लास हो। एक टाइम था मुगलों के टाइम और उससे बहुत पहले, उससे डेढ़ हजार साल पहले, जब पूरी दुनिया सूरत बंदरगाह में आया करती थी, because गुजरातियों के पास उस वक्त और आज गुर्दा था, गुर्दा है, गुर्दा रहेगा, आज करके दिखाया। ऐसे प्रोग्राम 40 साल की मेरी वर्दी की नौकरी है, मैं पहली बार देख रहा हूं और मैं आप सबको सलामी देता हूं। बैठ जाएं प्लीज।
शहीदी आसान नहीं है, मरना आसान नहीं है। बहुत ज़्यादा मैं बोलना नहीं चाहता, बट मैं एक शहीदी खानदान का हूं जिसके एक भाई ने लड़ाई में सेकंड इन कमांड की हैसियत में चौदह टैंक दुश, दुश्मन के बर्बाद करवाए। इनाम नहीं मिला। इनाम जिंदगी में सब कुछ नहीं होता। ऊपर रब है, आप हैं और देखने वाले लोग हैं। एक इनसे छोटा भाई था, मेरे से छोटा, उसी लड़ाई में, इकहत्तर की लड़ाई में इनको ये इज्जत मिली। उसको पैरों पर ग्रेनेड लग गया, अस्पताल में महीना रहा, लड़ाई का मैदान नहीं छोड़ा। आज से पंद्रह साल पहले मुझको गोली लगी लड़ाई में, मैं वापस नहीं गया, लड़ता रहा। आप जितने लोग यहां बैठे हैं, आदमी हैं या औरत हैं, रईस हैं, डायमंड मर्चेंट हैं, दिल हीरे जैसा है। आप सब में वो काबिलियत है, वो दम है, वो गुर्दा है। आप हिंदुस्तानी हैं, आप वर्ल्ड क्लास हैं, ये कभी मत भूलना। एक आध बात और कहूंगा, ज्यादा खोजो मत, टटोलो मत। दुनिया के वर्ल्ड क्लास लोग बहुत सूटेड बूटेड, पढ़े लिखे वगैरह वगैरह, एक टाइप है वर्ल्ड क्लास की, दूसरे टाइप की चारों तरफ बैठी हुई है, आगे पीछे ऊपर नीचे, घर में, माँ में, पिता में, भाई में, बहन में। ये वो लोग हैं जिनको एक बात समझ आ गई, जो मेरे साधु विद्वान जरूर अग्री करेंगे, कि वो बंदा वर्ल्ड क्लास है जिसको मालूम है कि रब उसके अंदर है, जीवा शिव है। विवेकानंद ने बोला है, गौतम बुद्ध ने बोला है, जैन धर्म में ये बार बार बोला गया है। आप मान के चलें, अगर आप अपने आप से कहते हैं कि आप में रब है, आप दुनिया का कब्जा कर सकते हैं और आप दुनिया को सब कुछ दे सकते हैं, सब कुछ निछावर कर सकते हैं। अगर ये विश्वास आपसे नहीं जाता कि सब कुछ आपके अंदर है, खोजो, मेहनत करो, टटोलो और निकालो। Thank you.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करना मत भूलिए। सब्सक्राइब करें Kartavya TV Channel को और बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।